इवनिंग फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आप लोगों का आपके अपने YouTube channel MCSA Academy में। उम्मीद है दोस्तों आप लोग बहुत अच्छे होंगे और आप लोगों की स्टडी भी बहुत बेहतर तरीके से चल रही होगी। लास्ट डे हम लोगों ने इंडियन ज्योग्राफी का सेगमेंट स्टार्ट किया है, जिसमें से एक सीरीज हम लोगों की पिछले दिन हुई, जिसमें से कुछ क्वेश्चंस आप लोगों के रह गए थे, वहीं से हम क्वेश्चंस को लेकर के आज इसमें कंटिन्यू कर रहे हैं दोस्तों। तो आज का जो टॉपिक आपका जो कल से स्टार्ट है, उसका आगे का जो क्रम है वो टॉपिक आपका है जल संसाधन एवं बहुउद्देशीय परियोजना, यानी water resource and multi multipurpose projects. इससे संबंधित आज के क्वेश्चंस हमारे आगे होंगे। आइए देखते हैं दोस्तों आज के प्रश्नों की श्रृंखला में आपके लिए क्या इंपॉर्टेंट है। उम्मीद है ये सेगमेंट आपके लिए भी काफ़ी उपयोगी सिद्ध होने वाला है, तो इसको बहुत सीरियसली आप लोग उसको देखिए। आइए चलते हैं प्रश्न की तरफ। पहला क्वेश्चन आपके सामने है कि कोसी बहुउद्देशीय परियोजना के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में पर विचार कीजिए तथा असत्य कथन का चुनाव कीजिए। आपको बताना है किसके संदर्भ में, कोसी नदी के बारे में बताना है। कोसी नदी पर जो परियोजना चल रही है बहुउद्देशीय परियोजना, उससे संदर्भित आपको तथ्य स्टेटमेंट्स हैं यहाँ पे, और उसमें से आपको चुनाव करना है कि क्या कोई स्टेटमेंट असत्य है या इससे एक से ज़्यादा जो है तथ्य असत्य है, तो उसको आपको चेक करना है। देखिए पहला ऑप्शन देखते हैं। पहला कह रहे हैं कोसी नदी तिब्बत पठार से निकलकर नेपाल होते हुए बिहार में भागलपुर के निकट गंगा में बाएं तरफ से आकर मिलती है। तो पहला स्टेटमेंट आपका है, देखिए सही है या गलत है। दूसरा आपका ऑप्शन है, कह रहे हैं मा, मार्ग परिवर्तन, मार्ग होना चाहिए दोस्तों, मार्ग मार्ग परिवर्तन तथा विनाशकारी बाढ़ के कारण कोसी को उत्तरी उत्तर बिहार का शोक कहा जाता है। तो क्या ये स्टेटमेंट करेक्ट है या नहीं है, आप बताएं, जल्दी से जवाब दीजिए। यह नेपाल एवं बिहार की संयुक्त परियोजना है, ठीक। इसका मूल उद्देश्य जल विद्युत उत्पादन, बाढ़ नियंत्रण एवं सिंचाई प्रदान करना है। ये स्टेटमेंट आपका है, तो क्या ये स्टेटमेंट सही है या गलत, चुनाव करिए जल्दी से आप लोग। भविष्य में इस योजना से के शक्ति गृहों को गोदावरी परियोजना के शक्ति गृहों से मिलाकर नेटवर्क बनाने की योजना है, ये स्टेटमेंट है। तो ये चार स्टेटमेंट दिए गए हैं, आपको बताना है कि कौन सा सही है यहाँ पर, ठीक है दोस्तों। तो देख लीजिए, फटाफट जवाब दीजिए, कूट के आधार पर देख लीजिए ऑप्शन कौन कौन से होंगे आपके, आप इसी कूट के आधार पर जवाब दीजिए फटाफट। देखिए चलिए, जिसको देना होगा जवाब वो दे चुका होगा दोस्तों। मैं अब आपको आंसर पे लेके चलता हूँ, ठीक है। आंसर आपका क्या कह रहा है, देखिए पहला कह रहे हैं ये कि कोसी नदी तिब्बत पठार से निकलकर नेपाल होते हुए बिहार में भागलपुर के निकट गंगा में बाएं तरफ से आकर के मिल जाती है। बिल्कुल सही स्टेटमेंट है दोस्तों, यहाँ पर इसमें कोई डाउट नहीं है। यहाँ पे जो भी तथ्य दिए गए हैं सभी सही हैं कि तिब्बत जो तिब्बत के पठार से निकलती है ये कोसी नदी और नेपाल होते हुए बिहार के भागलपुर जनपद में ये गंगा नदी में आकर के मिल जाती है बाएं तट से। चूँकि गंगा बह रही होती है, ऐसे आती है इधर से, तो गंगा के बाएं तट पर आकर के मिल जाती हैं।
ओके, ये सत्य बात है। दूसरा है मार्ग परिवर्तन। तो मार्ग परिवर्तन यानी रास्ता बदलने के लिए, चूंकि ये अपने साथ बहुत सारे अवसाद मलबे को लेकर के आती हैं, जैसे मैदान में प्रवेश करती हैं दोस्तों तो ये अपना, अपने मार्ग में बड़ा डिपॉजिट जमा कर देती है, बड़े अवसादों को लेकर के आती हैं तो जमा कर देती हैं अवसादों को। इस कारण से नदी की तलहटी भर जाती है, जो जिस कारण से नदी जो है अपना मार्ग परिवर्तन कर देती है, ठीक है। और इसी कारण से इसको ही उत्तरी बिहार का शोक कहा जाता है, चूँकि उत्तरी बिहार का शोक इस नाते कहा जाता है कि पूरा मान लीजिए बिहार का हिस्सा है, ये जैसे नेपाल में प्रवेश करती है तो मैदानी हिस्सा ज़्यादा प्रभावित होता है इधर का, ये उत्तरी हिस्सा, इस नाते उत्तरी, उत्तरी बिहार का शोक कही जाती है। बिल्कुल सत्य बात यहाँ पर कही गई है। फिर तीसरा कह रहे हैं यह नेपाल और बिहार की संयुक्त परियोजना है। बिल्कुल सही बात है, ये दोनों की संयुक्त परियोजना है, नेपाल स्टेट की और बिहार राज्य की संयुक्त परियोजना है। इसका मूल उद्देश्य जो है जल विद्युत उत्पादन करना, बाढ़ नियंत्रण करना, सिंचाई प्रदान करना। बिल्कुल सही है, ये बहुउद्देशीय परियोजना का उद्देश्य होता भी है और ये भी एक बहुउद्देशीय परियोजना है, तो इसका भी ये मकसद है, उद्देश्य इसका है ये। इसके बाद आपका तीसरा ऑप्शन, चौथा ऑप्शन है, कह रहे हैं भविष्य में इस योजना के शक्ति गृहों को गोदावरी परियोजना के शक्ति गृहों से मिलाकर नेटवर्क बनाने की योजना है। तो देखिए यहाँ पर तो ये शक्ति गृहों को जोड़ करके योजना तो है दोस्तों, नेटवर्क बनाने की योजना है, लेकिन यहाँ पर जो गोदावरी नदी दे रहे हैं ये गलत है, बल्कि इसकी दामोदर नदी के साथ है, दामोदर नदी, दामोदर नदी के साथ जो है नदी घाटी परियोजना के शक्ति गृहों से मिला करके इसकी प्लानिंग की गई है, क्योंकि गोदावरी नदी फिर तो नीचे बहने लगती है तो उसका यहाँ से नेटवर्क बिल्कुल नहीं है, तो ये स्टेटमेंट गलत हो गया है यहाँ पे। बाकी सभी स्टेटमेंट इसके करेक्ट हैं। तो आप देख लीजिए पूछा क्या है इस, इसमें इन्होंने असत्य कथन का चुनाव करना है, तो इसमें केवल चौथा असत्य कथन है, तो इस आधार पर देख लीजिए ऑप्शन क्या होगा। ऑप्शन वन में फोर नंबर का दिया हुआ है, इस नाते पहला ऑप्शन राइट आंसर होगा आपका। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं दोस्तों। क्वेश्चन आपका है अलियार, इंसापुर और कंगसावती, ये तीन जो है ना ये बांध हैं दोस्तों। मैं बता दूं आप लोगों को ये बांध हैं, ठीक, जलाशय हैं, बांध हैं, ये जलाशय का निर्माण करते हैं, बांध हैं ये। तो मैं स्पष्ट कर दूं आपको, ये सभी क्या है, बांध हैं। अलियार एक बांध है, ठीक है, और ये भी एक बांध है। चलिए मैं हिंट दे दे रहा हूँ, आप इसको जवाब देने की कोशिश करिए, फिर बाकी डिटेल में बाद में बताऊंगा आपको। बांध हैं। जैसे ज्ञात स्थानों में क्या समानता है, ठीक है, इसके बारे में, जैसे ज्ञात स्थानों में क्या समानता है इसके बारे में आपको बताना है। मैंने बता दिया कि अलियार बांध है, इंसापुर भी एक बांध है, कंगसावती भी एक बांध है। जैसे ज्ञात स्थलों से क्या समानता है, हाल ही में खोजे गए यूरेनियम के निक्षेप, पहला स्टेटमेंट है। दूसरा कह रहा है उष्णकटिबंधीय वर्षावन, तीसरा कह रहे हैं जल भंडार, और चौथा कह रहे हैं भूमिगत गुफा तंत्र। तो चारों में से क्या होगा? देखिए यहाँ पर तो मैंने आपको बता दिया दोस्तों, इससे हिंट आपको मिल गया होगा और उम्मीद है कि आप प्रश्न के जवाब पे पहुँच चुके होंगे। लेकिन एग्जाम में आपको सीधे यही लिखा रहेगा जैसे मैंने यहाँ बना करके दिया है आपको, अलियार, इंसापुर और कंसावती ये क्या हैं, ज्ञात स्थलों में से क्या समानता है, ये जो चार तीन स्थल बताए गए इनमें क्या समानताएं हैं। तो ये जल भंडारण है दोस्तों, यहाँ पर सबसे सटीक आंसर इसका जल भंडारण होगा। यहाँ पर यूरेनियम भी नहीं होगा, उष्णकटिबंधीय वर्षा बनी बिल्कुल नहीं, भूमिगत गुम्फा तंत्र ये बिल्कुल नहीं है। तो इसके बारे में आप लोग जान लीजिए। अलियार जो बांध है, अलियार अलियार बांध जो आपका है ये आपका पड़ता है तमिलनाडु में, ठीक है। अलियार बांध है तमिलनाडु में, तमिलनाडु का एक जनपद पड़ता है कोयम्बटूर, कोयम्बटूर, ठीक है, कोयम्बटूर में, तमिलनाडु में, तमिलनाडु, ठीक है, ये यहाँ पर पड़ता है कोयम्बटूर तमिलनाडु, ठीक है। और इसके अलावा इंसापुर जो आपका है ये आपका महाराष्ट्र में पड़ता है, महाराष्ट्र में, ठीक है। और एक नदी का नाम सुना होगा पेन गंगा, ठीक है, पेन गंगा नदी जो है गोदा, पेन गंगा, बेन गंगा नाम सुने हैं आप लोग, बेन गंगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ पेन गंगा की, पेन गंगा नदी पर ही चूंकि बना है ये न, पेन गंगा, बेन गंगा गोदावरी की सहायक नदी है, गोदावरी, ठीक है, गोदावरी की सहायक नदी है ये, महाराष्ट्र राज्य में मैंने बता दिया, तो ये आपका हो गया यहाँ पर। और फिर कंसावती जो आपके बारे में है, ये कंसावती पश्चिम बंगाल में पड़ता है दोस्तों, पश्चिम बंगाल में, ठीक है। और मुकुटमणिपुर एक जन जगह है, मुकुट मणिपुर, मुकुट मुकुटमणिपुर, मणिपुर, ठीक है, मुकुटमणिपुर है ये जो है, ये जनपद जो पड़ता है बांकुड़ा, बांकुड़ा जनपद में एक प्लेस है बांकुड़ा पश्चिम बंगाल के, वहाँ पर ये स्थित है आपका, ठीक है दोस्तों। तो ये एक चीज़ आपके लिए थी कि ये थोड़ी सी डिटेल इसके बारे में आपने जान ली। और ये जल भंडारण के लिए है, यानी कि ये बांध है तो जल भंडारण करता है, तो ये बिल्कुल ऑप्शन सी आपका राइट आंसर होगा यहाँ पे आपका। चलिए नेक्स्ट प्रश्न पे आते हैं। फोर नंबर को थर्ड थर्ड नंबर क्वेश्चन कह रहे हैं आपसे, यदि राष्ट्रीय जल मिशन सही ढंग से और पूर्णतः लागू किया जाए तो देश में उसका क्या प्रभाव पड़ेगा, ठीक है। राष्ट्रीय जल मिशन सही ढंग से अगर लागू किया जाए और सही ढंग से और पूर्णतः लागू किया जाए तो देश में उसका क्या प्रभाव पड़ेगा, ठीक है। तो आपको ऑप्शंस दे रहा है, वो आपको यहाँ डिटेल में पढ़ करके आपको मिलेगा। पहली चीज़ तो ये जान लीजिए कि जो आपका राष्ट्रीय जल मिशन के बारे में कह रहा है ये क्या चीज़ है। देखिए, जलवायु परिवर्तन से निपटने के लिए 2009 में, ठीक है, जलवायु परिवर्तन से निपटने के लिए वर्ष 2009 में, 2009 में जो है इसकी घोषणा की गई थी। किसकी? जलवायु राष्ट्रीय जल मिशन की, राष्ट्रीय राष्ट्रीय जल मिशन की, ठीक है, मिशन की घोषणा जो की गई थी, यानी कि एक तरह से कहिए शुरुआत की गई थी, वो क्या जलवायु परिवर्तन से निपटने के लिए जो आठ तत्व निर्धारित किए गए थे या आठ प्रमुख घटक जो है, आठ घटक निर्धारित किए गए थे, उनमें से एक घटक आपका था राष्ट्रीय जल मिशन, ठीक है, राष्ट्रीय जल मिशन उनमें से एक मतलब जो है घटक था। और इसका जो मेन मकसद रहा है वह राष्ट्रीय जल मिशन का जो मेन मकसद रहा है वह जल संरक्षण है, जल संरक्षण यानी जल का संरक्षण करना। और इसके अलावा आप बात कर लें तो व्यर्थ जल की मात्रा जो है उसको कम करना, यानी कि जितना जो बहुत ज़्यादा पानी व्यर्थ हो जाता है उसको कम करना, जल का समान वितरण करना, एकीकृत जल प्रबंधन को विकसित करना, ठीक है, इसके माध्यम से ये सारी चीज़ें मतलब जो है इसका लक्ष्य था, प्रबंधन के माध्यम से इसको लक्ष्य को प्राप्त करना था। और इसका मूल लक्ष्य जो है वो पांच तरह के लक्ष्य किए गए थे, निर्धारित किए गए थे, जिनमें से अगर हम बात करें तो जल उपयोग क्षमता में जो जल उपयोग दक्षता जो है, मतलब जो जल के उपयोग की जो दक्षता है उसमें 20% की बढ़ोतरी करना। चलिए मैं बता दे रहा हूँ, पाँच पॉइंट है। तो जल उपयोग की दक्षता में 20% की वृद्धि कर देना, ये एक लक्ष्य रहा है। इसके अलावा बेसिन आधारित, जिसे थाल कहते हैं, थाल यानी कि बेसिन होता है, थाला जिसे कहते हैं थाला बेसिन, नदी बेसिन का नाम सुने होंगे आप लोग, तो वही है आपका थाला नदी बेसिन आधारित एकीकृत जल प्रबंधन, जल संसाधन प्रबंधन को बढ़ाना, ये दूसरा स्टेट रहा यहाँ पर। तीसरे के तौर पे देखेंगे तो जल संरक्षण, जल संरक्षण, परिरक्षण एवं संवर्धन के लिए नागरिकों एवं सरकारों के कार्यों को प्रोत्साहन करना, इसका जो प्रमुख लक्ष्य, पांच प्रमुख उद्देश्य जो थे वो ये रहे हैं तीन। चौथा उद्देश्य रहा है संवेदनशील क्षेत्रों एवं जल के अतिशोषण से प्रभावित क्षेत्रों का प्रभावित जो क्षेत्र है उन पर ध्यान केंद्रित करना, ये स्टेटमेंट रहा है इसका चौथा उद्देश्य। और पांचवा जो सबसे व्यापक उद्देश्य रहा है, जल से संबंधित सूचनाओं तथा जनता की व्यापक पहुंच एवं जल संसाधनों पर जलवायु परिवर्तन के परिणामों का मूल्यांकन करना रहा है, ठीक है। तो ये पांच इसके कुल मूल उद्देश्य रहे हैं। आइए अब देखते हैं अपने ऑप्शंस को देखते हैं, उम्मीद है कि आप समझ गए होंगे। अब देखिए आंसर आप फटाफट देना शुरू करिए। तो जैसे 2009 में स्टार्ट किया गया तो क्वेश्चन इससे संबंधित अगर वन लाइनर में कहीं आ जाता है तो आप बिल्कुल कर, आसानी से कर सकते हैं। पहला कह रहा है शहरी क्षेत्रों की जल आवश्यकताओं की आंशिक आपूर्ति अपशिष्ट जल के पुनर्चक्रण से हो सकती है, ये कह रहे हैं पहला, तो क्या ये है कि नहीं है। दूसरा कह रहे हैं ऐसे समुद्र तटीय शहर जिनके पास जल के अपर्याप्त वैकल्पिक स्रोत हैं कि जल की जल आवश्यकताओं की पूर्ति ऐसे समुचित प्रौद्योगिकी व्यवहार में लाकर की जा सकेगी जो समुद्र जल को जल को उपयोग लायक बना सकते हैं। ठीक है, और तीसरा कह रहे हैं यहाँ, हिमालय से उद्गमित प्रायद्वीपीय नदियों प्रायद्वीपीय भारत की नदियों को जोड़, हिमालय से उद्गमित प्रायद्वीपीय भारत की नदियों से जोड़ दी जाएंगी, ये जोड़ने की परियोजना बता रहा है। चलिए आगे चलते हैं, आप लोग जवाब दीजिए फटाफट, है कि नहीं है। मैंने अभी सारी डिटेल यहाँ बता दी आपको। सरकार कृषकों द्वारा भौम जल निकालने के लिए बोरिंग से खोदे गए कुएं और उन पर लगाई गई मोटर और पंप सेट पर वहन किए गए वह वाहन वाहन होना चाहिए यहाँ पर, वहन किए गए बेटा, वाहन यहाँ लिखा हुआ है, ठीक है, वहन किए गए व्यय होना चाहिए बेटा, वहन किए गए व्यय की पूरी तरह प्रतिपूर्ति करेगी। तो ये चीज़ आपकी है। तो वहन किए गए व्यय की प्रतिपूर्ति, मैंने जो भी स्टेटमेंट अभी तक जो चर्चा की, क्या आपको कुछ लगा कि इसमें सही है? जी नहीं। देखिए अब जवाब आपका फट से आ गया होगा। अब देखिए इसमें से कौन सा सही कौन सा गलत लग रहा है। ऑप्शन लेना चाहते हैं तो ऑप्शन मैंने आपके सामने रख दिया है, ऑप्शन से देख करके जवाब दे दीजिए फट से। चलिए आइए आंसर पे आते हैं। देखो यहाँ पर है क्या दोस्तों, यहाँ पर है क्या कि पहला जो आपका स्टेटमेंट कह रहा है शहरी क्षेत्र के जल आवश्यकताओं की आ, की आंशिक आपूर्ति अवशिष्ट जल के प्रचक्र से हो सकेगी, बिल्कुल सही बात यहाँ कही गई है। दूसरे में कहा गया ऐसे समुद्र तटीय शहर जिसके पास जल के अपर्याप्त वैकल्पिक स्रोत हैं कि जल आवश्यकताओं की पूर्ति ऐसे समुचित प्रौद्योगिकी व्यवहार में लाकर की जा सकेगी जो समुद्र को प्रयोग लायक बना सकेंगी, समुद्री जल को प्रयोग लायक बना सकेंगी। ठीक है, तो समुद्री जल को समुद्री जल को प्रयोग लायक बना सकेंगे, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है, ये बिल्कुल सही बात कही गई दोनों। लेकिन इसमें जो कहा है दोस्तों प्रायद्वीपीय भारत की नदियों को जोड़ने की बात कहा है हिमालय नदियों से, तो ये बिल्कुल परियोजना नहीं थी। हालांकि बाद में दूसरी परियोजना के तहत इसमें ये बातें शामिल की गई हैं, लेकिन ये उस समय नहीं रहा है 2009 के उसमें, तो ये गलत बात यहाँ पर है। दूसरा इसमें कह रहे हैं आपका सरकार कृषकों को द्वारा भौम जल निकालने के लिए बोरिंग से कुएँ खोदे खोदे गए कुएं और उन पर लगाए गए मोटर पंपों को पंप सेट पर वहन किए गए वहन की व्यय की वहन के नहीं व्यय की हाँ व्यय की पूरी पूरी तरह प्रतिपूर्ति करेगा। जी नहीं, ये बिल्कुल गलत बात है। तो ये दोनों स्टेटमेंट इसमें इस योजना के तहत नहीं रहे हैं, तो ये गलत हो जाएंगे। इस साथ पहला और दूसरा ऑप्शन ही केवल राइट आंसर होगा आपका। तो राइट ही पूछा है तो पहला दूसरा का ऑप्शन सेकंड नंबर पे है, वो करेक्ट आंसर होगा। आइए क्वेश्चन नंबर फोर पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर आपका है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, इंदिरा गांधी नहर से रिलेटेड आपका क्वेश्चन है। इंदिरा गांधी नहर, ये देखिए क्या कह रहा है। इंदिरा गांधी नहर का संबंध निम्नलिखित में से पर विचार करना है आपको, इंदिरा गांधी नहर से संबंधित बातों पर विचार करना है। चलिए आइए देखते हैं क्या कह रहा है। इंदिरा गांधी नहर परियोजना विश्व की विशालतम सिंचाई परियोजना है। इसका उद्घाटन तत्कालीन गृह मंत्री गोविंद बल्लभ पंत ने किया था। चलिए पहला स्टेटमेंट है। दूसरा कह रहे हैं यह राजस्थान के शुष्क एवं अर्धशुष्क क्षेत्रों को सिंचाई की सुविधा प्रदान करती है तथा इनसे इसने इस प्रदेश की अर्थव्यवस्था एवं विकास को नया स्वरूप प्रदान किया है। तीसरा है, सतलज और ब्यास के संगम पर हरिके बैराज निर्मित है, ठीक है। सतलज और गंगा के संगम, सतलज और ब्यास के संगम पर हरिके बैराज स्थित है। तीसरा करें, इंदिरा गांधी नहर में घग्गर नदी के जल का उपयोग किया जाता है आ, किया जाता है। इस नहर में थार मरुस्थल को हरियाल हरियाली भर दिया है, मतलब हरियाल बना, हरियाली बना दी है, हरियाली में बदल दिया है दोस्तों <laughs> हरियाली में बदल दिया गया, ये स्टेटमेंट यहाँ पर है। चलिए ठीक है, अब देख लीजिए थोड़ी सी कहानी इसके बारे में जान लीजिए। तो ये जो आपकी गंगा जो ये नहर है, इंदिरा गांधी नहर है, एक्चुअल में शुरुआत में इंदिरा गांधी नहर नहीं था, मैं उसकी पूरी स्टोरी आपको बता दे रहा हूँ। ये बात है नाइनटीन ट्वेंटी सेवन के आसपास की बात है, उन्नीस सौ सत्ताईस की बात है कि बीकानेर, बीकानेर के जो महाराजा थे, बीकानेर के जो महाराज थे, बीकानेर और गंगानगर जो है वहाँ जनपद पड़ता है गंगानगर, आपने नाम सुना होगा। तो बी, बीकानेर और गंगानगर जो है, जो यहाँ पर सूखे की बड़ी दिक्कत हुआ करती थी। तो बीकानेर के जो राजा थे वो गंगा सिंह थे, उन्होंने क्या है एक नहर का निर्माण कराया था उन्नीस सौ सत्ताईस ईस्वी में। तो उस समय जब ये नहर का निर्माण कराया गया था उस समय, तो उसे गंगा नहर के नाम से जाना जाता था, क्योंकि उस समय राजा गंगा सिंह जी थे, तो साथ ही उसको गंग, गंगा नहर के नाम से या गंगा नहर के नाम से उस नाम का नामकरण पड़ा। आगे चलने के बाद में जब देश आज़ाद हमारा हो जाता है और भारत सरकार के पास व्यवस्था पूरी आ जाती है, तो उस इस जो नहर थी इसको और विशद रूप से बढ़ाया जाता है। और इसमें क्या किया जाता है, तीस मार्च उन्नीस सौ अट्ठावन को तत्कालीन जो गृह मंत्री रहते हैं गोविंद मतलब पंत साहब जी, इसका एक उद्घाटन करते हैं, ठीक है, इस नहर का उद्घाटन करते हैं। और उद्घाटन करते हैं तो उसको नहर को फिर मतलब एक तरह से कहिए कि एक नए सिरे से सारी चीज़ें होने लगती हैं। तो ये फिर आपका गंगा नहर जो है फिर आगे चल करके ये गंगा नहर कहलाती है, ठीक है, मतलब सॉरी गंगा नहर कहलाती है। और इसी पर ही जो सतलज और गंगा नदी है, सॉरी सतलज और ब्यास नदी है, सतलज और व्यास, ठीक है, सतलज और ब्यास, इसी के संगम पर हरिके बैराज, हरिके बैराज, ठीक है, हरिके बैराज जो बना हुआ है वहाँ से एक नहर निकलती है, ठीक है। उस नहर का नाम जो आपका है, जो कि इस जो आपकी इंदिरा गांधी नहर जो आज वर्तमान में पड़ रही है ना, इसका पहले का नाम मैंने बताया था गंगा नहर, गंग नहर था, गंगा सिंह के नाते गंग नहर के नाम से इसको जाना जाता था, ठीक है, गंग नहर, गंग नहर के नाम से इसको जाना जाता था, ठीक है। तो फिर ये जब यहाँ पर जब ये उद्घाटन कर देते हैं तो फिर ये बिल्कुल अपना एक बड़े पैमाने पर इसको राजस्थान के जो सूखाग्रस्त क्षेत्र थे उनके लिए एक वरदान एक तरह से कहिए बनने के बाद में ये वहाँ का जो मरुस्थल था उसको हरियाली में पूरी तरह से ये बदल देता है, ठीक है। फिर समय बदलता है, परिवर्तन होता है। फिर इसके बाद में दो नवंबर जब इंदिरा गांधी की मौत हो जाती है, इंदिरा गांधी जी की, तब दो नवंबर उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी में इसी गंगा नहर का नाम परिवर्तित करके गंगा गंगा सॉरी इंदिरा गांधी नहर कर दिया जाता है। ठीक है दोस्तों, ये इसकी कुछ थोड़ी सी कहानी थी जो कोई आपने समझ ली होगी। और ये जो गंगा नहर है इसको जो है जल जो प्रदान करता है, एक मुख्य नहर जो इस, इससे हरिके बैराज से जुड़ी हुई है दोस्तों। हरिके बैराज मैंने बताया, हरिके बैराज, बैराज, हरिके बैराज से जो एक नहर निकलती है, देखिए गंगा नहर मान लीजिए आप ये है, अब हरिके बैराज से एक नहर निकलती है, ठीक है, वो नहर आपको क्या करती है, इसको पानी प्रदान करती है, ठीक है। हरिके बैराज से राजस्थान नहर के नाम से एक नहर निकलती है जो कि लगभग 215 किलोमीटर लंबी है, 215 किलोमीटर लंबी है। राजस्थान फीडर के नाम से उसे जाना जाता है, कहीं कहीं फीडर कहते हैं, कहीं कहीं राजस्थान नहर के नाम से उसको जाना जाता है, कि जो कि इंदिरा गांधी नहर की जल की आपूर्ति करती है। तो राजस्थान नहर पूछा जाएगा कि इंदिरा गांधी नहर को कौन सी नहर जल मतलब जो उपलब्ध कराती है, तो राजस्थान की जो मुख्य नहर है राजस्थान, राजस्थान फीडर नहर उसका नाम दिया गया है, राजस्थान, राजस्थान, राजस्थान फीडर नहर, फीडर, फीडर नहर, ये हरिके बैराज से कनेक्टेड है दोस्तों। इसका काम सिर्फ इतना है कि इंदिरा गांधी नहर को पानी उपलब्ध कराना, ठीक है। राजस्थान फीडर नहर जो है 215 किलोमीटर लंबी है, इसका काम जो आपका है क्या, इंदिरा गांधी नहर को जल की आपूर्ति करना, ठीक है। और मैंने बता ही दिया आपको कि इसकी लंबाई लगभग क्या है। और जो आपकी ये मूल जो नदी नहर है ना दोस्तों, ये लगभग छः सौ उनचास किलोमीटर लंबी नहर है, छः सौ उनचास किलोमीटर, छः सौ उनचास, सिक्स फोर नाइन किलोमीटर ये लंबी नहर है आपकी, ठीक है। कौन सी नहर? इंदिरा गांधी नहर या गंग नहर। तो ये तो कुछ कहानी इसकी थोड़ी सी थी जो कि आपको जानना ज़रूरी था। और स्वाभाविक है जब नहर जाएगी, रेगिस्तानी क्षेत्र होगा तो वहाँ हरियाली लेकर के आएगी ही, ठीक है। तो ये थोड़ी सी बातें रही हैं जो कि आपको बहुत अच्छी तरीके से पता होनी चाहिए मरुस्थल इस नाते। और इसको यह भी कहा जाता है राजस्थान की भागीरथी नहर भी कहा जाता है, ठीक है, भागीरथी कहा जाता है इसको, राजस्थान की भागीरथी। राजस्थान की पूछेगा निम्न से किस नहर को राजस्थान का भागीरथी कहा जाता है, भागीरथी यानी कि नदी है भागीरथी, तो उसको किसे कहा जाता है, तो यही आपकी इंदिरा गांधी नहर या गंगा नहर दिया हो, जो भी आपका दिया रहेगा तो आप उसको कह सकते हैं। राजस्थान नहर भी अगर ऑप्शन में दे देता है राजस्थान फीडर नहर, तो भी आप उसको कर सकते हैं, जवाब बिल्कुल सही कर सकते हैं अगर ऑप्शन ये नहीं दिए हैं सब तो। तो ये कुछ बातें इसकी रही हैं जो कि आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आइए अब देखते हैं इसमें से इन तथ्यों को। अब आप समझ गए होंगे कि कौन-कौन से तथ्य इसमें से आ, सही हैं इसके। कह रहा है इंदिरा गांधी नहर परियोजना विश्व की विशालतम परियोजना है। जी हाँ, ये तो बिल्कुल मैंने पहली बात आपको इस पर ध्यान दिलाया है कि ये विश्व की सबसे सबसे विशालतम परियोजनाओं में से एक है दोस्तों, बिल्कुल है। इसका उद्घाटन तत्कालीन गृह मंत्री गोविंद बल्लभ पंत ने किया था, बिल्कुल मैंने बताया तीस मार्च नाइनटीन फिफ्टी एट में। कहीं कहीं डेट आपको थर्टी वन मिलेगा तो उससे भ्रमित मत हो जाइएगा। मैंने बताया ना तीस मार्च उन्नीस सौ अट्ठावन को, उन्नीस सौ अट्ठावन को, जबकि इस, इसी नहर का उद्घाटन इसके पहले जो है राजा गंगा सिंह ने जो है बीकानेर के राजा ने उन्नीस सौ सत्ताईस में स्टैब्लिश कर दिया था, तो वही अट्ठावन, तो कहीं कहीं इकतीस मिलेगा, तो आप भ्रमित मत हो जाइएगा। चलिए तो ये बात बिल्कुल सही है। दूसरा कह रहा है राजस्थान शुष्क एवं अर्ध शुष्क क्षेत्रों में सिंचाई की सुविधा प्रदान करती है। इसके, इसने इस प्रदेश की अर्थव्यवस्था को एवं विकास को एक नया रूप दिया है, बिल्कुल सही बात है यहाँ पे। और सतलज और ब्यास के संगम पर हरिके बैराज है, बिल्कुल है, सही है ये आपका। इंदिरा गांधी नहर घग्गर नदी के जल का उपयोग किया जाता है और इस, इस नहर ने थार मरुस्थल को हरियाली में बदल दिया, बिल्कुल जो है ये भी बिल्कुल सही बात बताई गई है यहाँ पे। ये घग्गर नहर का ये प्रयोग, प्रयोग करती है आपका। और हाँ, एक चीज़ आप लोगों को ये भी है कि आप जिसको ध्यान रखिएगा, घग्गर नदी है ना, इसी नदी को ही कहते हैं सरस्वती नदी, ठीक है दोस्तों, सरस्वती नदी, ये तथ्य जान लीजिए। आप सोच रहे होंगे घग्गर नदी तो सूख जाती है, जी हाँ वो जाती है, आगे चल करके जब सूख जा, सूख जाती है उसके पानी को उपयोग में लाने के लिए इस नहर से कनेक्ट कर दिया गया है, जिससे कि बाकी हिस्से जो है इसके हरियाली में बने रहें। तो ये भी ध्यान रखिएगा, घग्गर नदी से भी पानी प्राप्त करती है। सीधे यही क्वेश्चन पूछ सकता है आपको। तो सभी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है दोस्तों, तो यहाँ पर जो भी ऑप्शन होगा वो सभी का वो करेक्ट हो जाएगा आपका। तो चौथे में ऑप्शन दे रहा है सभी का, वो राइट आंसर आपका होगा दोस्तों। चलिए आइए करते हैं इसको, अगले प्रश्न पे आते हैं। नेक्स्ट प्रश्न आपका है, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है, ये बताना है आपको, सुमेलित नहीं है। चलिए अब आप ऑप्शन ले लीजिए, सुमेलित नहीं है। कह रहे हैं आपका चेरुथोनी बांध, ये कह रहे हैं आंध्र प्रदेश में, चेरुथोनी बांध आंध्र प्रदेश में। दूसरा कह रहे हैं इंदिरा गांधी बांध मध्य प्रदेश में। तीसरा कह रहे हैं कृष्णराज सागर बांध जो है कर्नाटका में। मेट्टूर बांध जो कह रहे हैं वो कह रहे हैं तमिलनाडु में। तो आपको बताना है, फटाफट दोस्तों बताइए, जवाब दीजिए हमको कि कौन सा होगा। बड़ा ही अच्छा क्वेश्चन है, क्वेश्चन इस तरह के क्वेश्चंस आपको मिलते हैं एग्जाम में। तो यहाँ पे कूट के आधार पे बताना होगा आपको, कूट है या ऐसे ही जवाब आप दे सकते हैं, तो कोई एक है दोस्तों जिसको आपको बताना है। चलिए यहाँ पर कूट में नहीं दिया है, ठीक है। तो चेरुथानी बांध जो है आंध्र प्रदेश दे रहा है, क्या ये सही है? इंदिरा गांधी बांध मध्य प्रदेश दे रहा है, ये सही है क्या? कृष्णराज बांध कर्नाटका, मेट्टूर बांध तमिलनाडु। फटाफट जवाब दीजिए फटाफट दोस्तों। तो चेरुथोनी बांध जो है ये आंध्र प्रदेश में ना होकर के दोस्तों केरल में स्थित है, ठीक है, केरल में, ठीक है। किस नदी पे स्थित है? इस नदी का नाम ही है चेरुथोनी नदी। कौन सी? चेरुथोनी नदी है ये, केरल में स्थित है बांध, जबकि यहाँ पे आंध्र प्रदेश, तो यही गलत हो गया आपका। फिर इसके बाद में आपका दे रहा है इंदिरा सागर, इंदिरा सागर बांध परियोजना मध्य प्रदेश में कह रहा है, जी हाँ ये बिल्कुल सही है, लेकिन किस नदी पर है? नर्मदा नदी पर है। चलिए जान लीजिए आप लोग, नर्मदा नदी पर है। फिर अगला कह रहा है कृष्णराज बांध कह रहा है कर्नाटका में बता रहा है, जबकि ये किस नदी पर है? बिल्कुल सही है, ये आपकी कावेरी नदी पर है, कावेरी नदी पर। ध्यान लीजिए कृष्णराज बांध पूछेगा एग्जाम में, सीधे पूछ लेगा कि कृष्णराज बांध किस नदी पर स्थित है या कावेरी नदी पर स्थित बांध बताइए, तो कृष्णराज बांध आपका, तो बिल्कुल ये भी सही आपका है। मेट्टूर बांध तमिलनाडु में है, बिल्कुल सही है, ये भी किस पे है? कावेरी नदी पर है दोस्तों।
तो मुझे लगता है कि आप लोगों ने बहुत अच्छे से कर लिया होगा। चलिए आइए, नई जानकारी भी आपको मिल गई होगी कुछ। अगली बात कर लेते हैं केन बेतवा लिंक परियोजना के बा-, बारे में हम लोग कर लेते हैं बात। केन बेतवा लिंक परियोजना, केन बेतवा लिंक परियोजना बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये भी आप लोग देख लीजिए क्या कह रहा है। अमृत क्रांति के नाम से, अमृत क्रांति के नाम से 25 अगस्त 2005 को प्रायद्वीपीय नदी विकास योजना के अंतर्गत शुरू की गई है। योजना देश के प्रमुख नदियों को जोड़ने की दिशा में एक क्रांतिकारी पहल है। ठीक है, तो पहला स्टेटमेंट ये था। दूसरे स्टेटमेंट कह रहे हैं दोस्तों, 23 अगस्त 2016 को राष्ट्रीय वन्यजीव बोर्ड के अस्थायी समिति की बैठक के दौरान अनिल माधव देव की अध्यक्षता में केन बेतवा नदी जोड़ो परियोजना के प्रथम चरण को मंजूरी प्रदान की गई। तीसरा स्टेटमेंट है आपका, यह योजना भारत की दूसरी अंतर्राज्यीय जल नदी जोड़ो परियोजना है। तीसरा चौथा ऑप्शन है, इस योजना के से मध्य प्रदेश के 3.5 यानी 3.5 यानी तीन लाख पचास हजार हेक्टेयर और उत्तर प्रदेश के चौदह हजार हेक्टेयर भूमि सिंचित की जाएगी। ठीक है, तो ये आपका स्टेटमेंट कुछ है जो कि आपको बताना है और आपको ध्यान देना है। तो चलिए जवाब दीजिए फटाफट दोस्तों, उम्मीद है आप सभी लोग जवाब बहुत अच्छे से दे लेंगे इसका। तो देखिए, चलिए मैं जवाब आ गया होगा, मैं बता दे रहा हूँ आपको। जिसे पहला कह रहा है अमृत क्रांति के नाम से पच्चीस अगस्त 2005 को प्रायद्वीपीय विकास योजना के अंतर्गत शुरू की गई योजना देश के प्रमुख नदी जोड़ो जोड़ने की दिशा में क्रांतिकारी पहल है। बिल्कुल सही स्टेटमेंट है दोस्तों, इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है, बिल्कुल सही है। फिर आगे कह रहे हैं तेईस अगस्त 2016 को राष्ट्रीय वन्यजीव की स्थायी समिति की बैठक के दौरान जो है अनिल माधव देव साहब जो हैं, इनकी अध्यक्षता में जो स्वतंत्र प्रभार मंत्री उस समय हुआ करते थे, की अध्यक्षता में एक केन बेतवा नदी जोड़ो को प्रथम चरण को मंजूरी प्रदान की गई थी दोस्तों। तो जी हाँ, बिल्कुल सही है, ये प्रथम चरण को मंजूरी प्रदान की गई थी। और इस यह योजना भारत की दूसरी अंतर्राज्यीय जल जोड़ो परियोजना है। ठीक है, नहीं साहब, ये दूसरी परियोजना नहीं है, ये भारत की पहली परियोजना है। ये स्टेटमेंट यहाँ गलत हो गया दूसरी के कारण से। तीसरा इसमें कह रहे हैं दोस्तों, इस योजना से उत्तर प्रदेश, ठीक है, के तीन दशमलव पाँच लाख, सॉरी मध्य प्रदेश के तीन दशमलव पाँच लाख हेक्टेयर और उत्तर प्रदेश के चौदह हज़ार हेक्टेयर, ठीक है, की भूमि सिंचाई की जाती है। बिल्कुल सही आपका है। तो इस आधार पे पहला, तीस, दूसरा और चौथा करेक्ट आंसर होगा। तो पहला, दूसरा, चौथा देखिए आपको ऑप्शन दिख रहा है यहाँ पे, तो पहला इज़ राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न पे आते हैं दोस्तों। सेवन नंबर क्वेश्चन आज का है आपका, कह रहे हैं व्यास नदी पर निर्मित पोंग बांध, ब्यास नदी पर स्थित पोंग बांध परियोजना किस, किन राज्यों की संयुक्त परियोजना है? चलिए बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, ध्यान से आप लोग इसका जवाब दीजिए हमको। कह रहे हैं उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, पंजाब, हरियाणा और राजस्थान, ये बता रहे हैं। तो दूसरा है गुजरात आपका, पंजाब है, हिमाचल प्रदेश है, राजस्थान है। तीसरा पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, हिमाचल प्रदेश है। चौथा है गुजरात, राजस्थान, महाराष्ट्र और उत्तराखंड, ठीक है, ये बता रहे हैं आपको। तो ये जान लीजिए कि आपका ये हिमाचल प्रदेश, पंजाब, हरियाणा और राजस्थान की परियोजना है। किसकी किसकी है? देखिए उत्तराखंड इसमें शब्द आ रहा है तो बिल्कुल नहीं होगी। मैंने क्या क्या बताया है, पंजाब है, क्या बताया, पंजाब, हरियाणा, अरुणाचल, सॉरी आंध्र प्रदेश, सॉरी दोस्तों हिमाचल प्रदेश, हिमाचल, हिमाचल, चूँकि तीनों पड़ोसी हैं ना। इसके अलावा हरियाणा, हरियाणा तो हो ही गया आपका, राजस्थान जहाँ जाती है राजस्थान, ठीक है, राजस्थान, ये आपके चार होंगे। तो यहाँ पर कौन कौन देख रहा है, उत्तराखंड दे रहा है, उत्तर प्रदेश दे रहा है, तो बिल्कुल हो ही नहीं सकता, तो वैसे ही गलत हो गया। यहाँ गुजरात का नाम ले लिया तो ये भी नहीं हो सकता है। पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, हिमाचल तीसरे नंबर ऑप्शन पे बिल्कुल करेक्ट आंसर चला जाएगा। तीनों पड़ोसी राज्य आपका हिमाचल प्रदेश हो जाएगा, फिर आपका हरियाणा है, फिर आपका पंजाब है, फिर आपका राजस्थान है। ये इस तरह का क्रम है। और आप जानते हैं ये कभी एक हुआ करते थे, तीनों राज्य एक हुआ करते थे। पंजाब जो है पहले जब पंजाब का जो प्रांत हुआ था, हुआ करता था, तो हिमाचल प्रदेश जो आपका है ना दोस्तों, हिमाचल प्रदेश जो है ये पहाड़ी हिस्सा है पंजाब का, हिमाचल प्रदेश। और ये जो हरियाणा है ये उत्तर भाषी मतलब जो है हिंदी भाषी लोगों के लिए है, और पंजाब जो है पंजाबियों के लिए बांट दिया गया तीन राज्य में। और एक छोटा सा केंद्र शासित प्रदेश चंडीगढ़ यहाँ पे स्टेब्लिश किया गया था। ये पूरा टोटल कभी पंजाब हुआ करता था, ठीक है दोस्तों। तो ये तीन राज्य आपके हो गए, हिमाचल प्रदेश हो गया, हरियाणा हो गया, पंजाब हो गया, और इसके बाद आपका क्या हो गया, राजस्थान। ये चार हो जाएंगे। तो ऑप्शन ब्यास नदी पर पोंग बांध परियोजना बहुत इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट परियोजना है ये पोंग बांध परियोजना। चलिए अगले प्रश्न पे आते हैं। संकोश बहुउद्देशीय परियोजना किसकी संयुक्त परियोजना है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। और ये हमारा इंटरनेशनल रिलेशन भी स्थापित कराता है दोस्तों, तो जल्दी से जवाब दीजिए आप लोग। पहला कह रहे हैं आपको भारत नेपाल, दूसरा कह रहे हैं भारत भूटान, तीसरा भारत बांग्लादेश और भारत और चीन। तो भाई चीन तो हमारे साथ कोई संबंध करता नहीं है, क्योंकि हम चीन से कोई इस तरह से हमारे मित्र संबंध इस रूप में है नहीं। दूसरा है भारत नेपाल, तो ये भी नहीं है ये परियोजना। फटाफट जवाब आप दीजिए। भारत और भूटान की जो है एक संयुक्त परियोजना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट। संकोश बहुउद्देशीय परियोजना किसकी है? भारत और भूटान की जो है संयुक्त परियोजना है दोस्तों। तो इंपॉर्टेंट ऑप्शन क्वेश्चन है ये आपका, एट नंबर क्वेश्चन रहा ये आपका। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं, जो कह रहे हैं आपको <coughs> पोलावरम परियोजना के संबंध में निम्नलिखित में से कौन से कथन गलत हैं? पोलावरम के बारे में आपको बताना है कि कौन से आपके गलत हैं, ये बताना है। फटाफट जवाब, ये पोलावरम क्या चीज़ है इसके बारे में देखिए। इस परियोजना के तीन अवयव हैं। एक जल जलाशय का निर्माण करना जिससे राज्य के अनेक गांव डूब जाते हैं, और, और तो और दो होना चाहिए दोस्तों, और दो नहर जिसमें से एक नहर गोदावरी नदी के पानी को कृष्णा नदी की ओर मोड़ती है और समुद्र में मिलने के ठीक पहले इन नदियों को जोड़ती है। ठीक है, ये पहला स्टेटमेंट है। दूसरा स्टेटमेंट, इसके जलापूर्ति इस्पात उद्योग, कृषि और घरेलू कार्यों में, घरेलू कार्यों इन ब्रैकेट में आपका लिखा हुआ है विद्युत एवं जल में मदद करेगी। तीसरा आपका है, तीसरा आपका है तीन राज्य आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, उड़ीसा और छत्तीसगढ़ इस प्रोजेक्ट के पक्ष में है, जबकि आंध्र प्रदेश ने इसका विरोध किया है। चौथा है, यह परियोजना दामोदर सॉरी गोदावरी नदी के पोलावरम बांध पर जल का भंडारण, भंडारण जल का भंडारण करेगा। ठीक है, तो ये चार स्टेटमेंट आपके थे, तो जवाब फटाफट आप लोग दे दीजिए हमको कि इसका क्या होगा, एग्जैक्टली आंसर क्या होगा। तो देख लीजिए, ये जो बात कह रहे हैं आपको पोलावरम परियोजना, जी हाँ बिल्कुल इंपॉर्टेंट बात है ये। ये पोलावरम परियोजना जो आपकी है गोदावरी जो है पश्चिमी गोदावरी ज़िले में जो है पोलावरम बांध पर जल का भंडारण करती है, बिल्कुल सही है। तो थोड़ा इससे रिलेटेड आप बात देख लें, ये बात आप इसकी जान लीजिए कि ये जो परियोजना है ना दोस्तों, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट परियोजना है। आंध्र प्रदेश इस परियोजना के लिए बहुत व्याकुल है, ठीक है, और बाकी बहुत सारे कंट्रीज इसमें, बहुत सारे स्टेट हैं जो इसके विरोध में हैं। तो देखिए, पहले इसमें जो परियोजना के बारे में बताई गई है बात, कहा गया है इस परियोजना के तीन अवयव हैं। जलाशय का निर्माण करना पहला हो गया इसमें, जिससे से गांव को डूब डूब जाते हैं। तो जल दो है दो दोस्तों, दो नहरों से एक नहर गोदावरी नदी से पानी कृष्णा नदी कृष्णा की ओर मोड़ती है और समुद्र से मिलने से ठीक पहले इन नदियों को जोड़ती है। तो ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। दूसरा कह रहा है इसके जलापूर्ति इस्पात उद्योग, कृषि और घरेलू कार्यों विद्युत जल में मदद करती है, तो बिल्कुल सही आपका स्टेटमेंट ये भी है। तीसरा स्टेटमेंट देखिए, यहाँ पर वो कह रहा है तीन, तीन राज्य आधारित तेलंगाना, उड़ीसा और छत्तीसगढ़ इस प्रोजेक्ट के पक्ष में है, जबकि आंध्र प्रदेश इसके विरोध में है। तो देख लो दोस्तों, यहाँ पर ये स्टेटमेंट गलत हो गया। तेलंगाना, उड़ीसा और छत्तीसगढ़ जो है इस प्रोजेक्ट के विरोध में है। ये किसके विरोध में है? आंध्र प्रदेश इसके क्या है, समर्थन में है।
इसके समर्थन में आंध्र प्रदेश है, तो ये यहाँ पर गलत हो गया। फिर ये जो कह रहा है यह पश्चिमी गोदावरी जिले के पोलावरम बांध पर जल का भंडारण करेगा, बिल्कुल सही बात यहाँ कहा गया है। तो यहाँ पर केवल तीसरा ऑप्शन गलत था दोस्तों, बाकी सभी सही थे। और देखिए आज का आखिरी क्वेश्चन, दसवें नंबर का जो क्वेश्चन है वो आप लोगों के सामने है। कह रहे हैं दोस्तों कौन सा गलत सुमेलित है, कौन सा गलत सुमेलित है ये आपको बताना है। परियोजना है, स्थान है। तो कह रहा है दामोदर जो परियोजना है ये कह रहे हैं पश्चिम बंगाल और झारखंड की संयुक्त परियोजना है। दूसरा कह रहे हैं मतलब इस परियोजना का स्थान यहाँ पर है, संयुक्त परियोजना का मतलब यहाँ पर स्थित है। ये क्या यहाँ पर पूछा है स्थान की परियोजना कहाँ और कहाँ पर स्थित है। नागार्जुन परियोजना जो है कह रहे हैं कावेरी नदी आंध्र प्रदेश कह रहे हैं। दूसरा कह रहे हैं इंदिरा गांधी नहर पंजाब से शुरू होकर थार रेगिस्तान तक जाती है। और तीसरा कह रहे, चौथा कह रहे हैं हीराकुंड महानदी उड़ीसा पड़ती है। ठीक है, तो इसमें बताना है आपको कि कौन सा सही नहीं है। ठीक है, तो देखिए दामोदर नदी के बारे में जो कह रहे हैं पश्चिम बंगाल झारखंड, बिल्कुल सही यहाँ पर स्टेटमेंट है। नागार्जुन के बारे में करें, पिछले जो क्वेश्चन आपने देखे हैं उसमें ही जवाब छुपा हुआ था। यहाँ पर कावेरी नदी कह रहे हैं ना, जबकि यहाँ पर कावेरी नदी नहीं होगा, यहाँ पर कृष्णा नदी होगा। कृष्णा नदी, कृष्णा नदी और आंध्र प्रदेश स्टेट तो बिल्कुल सही है, आंध्र प्रदेश से कृष्णा नदी पर स्थित है नागार्जुन जो परियोजना है, ये बिल्कुल सही है। तो यहाँ पर ये गलत हो गया, कावेरी यहाँ पर गलत हो गया। ठीक है, तो ये गलत हो जाएगा आपका। बाकी इंदिरा गांधी तो अभी हम लोगों ने डिटेल में बात की है, यहाँ पर पंजाब से शुरू होकर के थार रेगिस्तान तक जाती है, बिल्कुल सही है। हरियाणा सॉरी हीराकुंड बांध जो है वो महानदी उड़ीसा में है, बिल्कुल सही है आपका स्टेटमेंट। तो चलिए दोस्तों आज के प्रश्नों की श्रृंखला कंप्लीट हो गई। उम्मीद है कि आप लोगों को काफ़ी कुछ नई चीज़ें जानने को मिली होंगी। दोस्तों हम लोगों ने एक नई शुरुआत की है, आप लोग इसको कोऑपरेट करिएगा कि जो ये प्रश्नों की श्रृंखला बहुत बड़ी हो जाती थी, बहुत ढेर सारे क्वेश्चन होते थे, तो बहुत सारे दोस्त हमारे उसको टाइम नहीं दे पाते थे। तो इस नाते हम लोगों ने सभी, हमारी पूरी फैकल्टी ने इसका ध्यान रखने की कोशिश की है कि अब आपको हम और वीडियो की संख्या बढ़ा देंगे और वीडियो हम आपको उपलब्ध कराएंगे, बट उसके में क्वेश्चन, नंबर ऑफ क्वेश्चंस की जो संख्या होगी वो कम होगी और थोड़ा और ज़्यादा एक्सप्लेनेशन के साथ हम लोग आपके साथ आएंगे, जिससे कि आपको एक नई समझ आपको विकसित हो। तो आने वाले समय में हम लोग प्रश्नों की संख्या को कम करेंगे, लेकिन वीडियो की संख्या को आपको बढ़ा देंगे। कोई भी वीडियो कोशिश करेंगे कि वो 20 मिनट 15 मिनट के आसपास में ही सिमट जाए और जिससे कि आपको बार-बार रिवीजन करने में असुविधा ना हो। लंबा समय न होने की स्थिति में आप देख नहीं पाते उस चीज़ को, और बहुत सारे ऐसे मित्र हैं जो कि इसको स्किप कर देते हैं, जो कि इससे बचने के लिए, जिससे कि वो ना चाहते हुए भी अपनी अच्छी तैयारी कर ले दोस्तों। तो इसका हम लोगों ने ध्यान दिया है और आप लोग इसको कोऑपरेट करिएगा दोस्तों। और एक थोड़ा सा अनुरोध आप लोगों से है कि आप लोग जितने भी, उम्मीद है जो लास्ट वीडियो में मैंने बताया था उसका ज़रूर आप लोगों ने पालन किया होगा। ज़रा आप लोग और दोस्तों को अपना वीडियो उसको शेयर किया करिए, जिससे कि और भी व्यूज़ इस पर आवे और टीचर्स को मोटिवेशन थोड़ा सा मिले और वो टीचर आपके लिए और अच्छे अच्छे क्वेश्चनों की श्रृंखला के साथ आवें। आगे हम लोग और स्टार्ट करने जा रहे हैं दोस्तों, जिसमें से विथ डिटेल के साथ आपको क्वेश्चंस की जो डिटेल होगी उसको और भी हम लोग रिटर्न फॉर्मेट में देंगे। जिस बहुत सारे बच्चे हमारे आ, उसको भूल जाते हैं क्वेश्चंस को, तो वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को हम लोग देखने वाले हैं और आईएएस के क्वेश्चंस को भी सॉल्व करने वाले हैं। बहुत सारी नई नई चीज़ें आप लोगों को मिलेंगी, बशर्ते आप लोग मेहनत करते रहें ईमानदारी से। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद।